आज के इस वीडियो के अंतर्गत देखिए, आज हम class 10th विषय विज्ञान अध्याय दो से प्रश्न पढ़ेंगे, ठीक है, कि अम्ल को तनुकृत करते समय यह क्यों अनुशंसित करते हैं कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए न जल को अम्ल में। ठीक है, प्रश्न क्या है कि अम्ल को तनुकृत, तनुकृत का मतलब हुआ कि अम्ल को और पतला, ठीक है, पतला करते समय हमें क्यों अनुसंधान है, इस बात का ध्यान क्यों रखना चाहिए कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए न जल को अम्ल में। ठीक है, हमें जल में अम्ल को मिलाना चाहिए, ऐसा क्यों? जैसे कि देखिए, हमारे पास दस नींबू है, ठीक है, दस नींबू है, हम उनका, उनको निचोड़ेंगे, रस निकालेंगे, ठीक है। समझ लीजिए एक गिलास हमारा नींबू का रस निकल कर आ गया और एक ही गिलास हमारा क्या है, पानी है, ठीक है। यदि हम उस एक गिलास नींबू के रस को उस एक गिलास पानी में यदि मिलाएंगे, ठीक है, उसमें डालेंगे तो क्या होगा? ये तो फिर तो ये होगा कि जो गिलास है, जो भी बर्तन में रखा है एक गिलास पानी, वह फूट जाएगा या उससे बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम, हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमें अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, ठीक है। तो अब हमारे पास एक गिलास नींबू का रस है और एक गिलास पानी है, तो हम क्या करेंगे, उस एक गिलास पानी में थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे, ठीक है। तो उससे ना तो बर्तन टूटने का डर रहेगा, ठीक है, और जो हमारा नींबू का रस है वह गाढ़ा भी नहीं होगा, ठीक है, वह लिमिटेड पतला बनेगा, ठीक है। इसलिए हमें अम्ल को तनुकृत करते समय ध्यान रखना चाहिए कि हमें अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, ठीक है। तो चलिए इस प्रश्न का आप आंसर कैसे लिखेंगे, तो चलिए देखते हैं। अम्ल का तनुकरण एक अत्यंत ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ठीक है, इसमें अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। इस क्रिया में क्या होगा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होगी जिसमें अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। यदि हम अम्ल को जल में विक्षेपित कर देते हैं, ठीक है, जब हम अम्ल को जल में विक्षेपित कर देते हैं तो ऊष्मा उत्पन्न होती है। क्या होगी, ऊष्मा उत्पन्न इसमें होगी और वह जल के द्वारा शोषित कर ली जाती है।
इसलिए अम्ल को तनुकृत कर, करने के लिए इसे जल में मिलाते हैं। यानी कि अम्ल को और पतला बनाने के लिए हम क्या करते हैं, जल में अम्ल को मिलाते हैं। ठीक है, बहुत ही सरल प्रश्न है कि अम्ल का तनुकरण एक अत्यंत ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है जिसमें अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है। और यहाँ हम अम्ल को जल में विक्षेपित कर देते हैं, जल में मिला देते हैं। ठीक है, जब हम अम्ल को जल में मिलाएंगे तो ये ऊष्मा उत्पन्न करता है जो कि अम्ल के द्वारा शोषित कर ली जाती है और इसलिए क्योंकि शोषित कर लेगी तो वह अम्ल को ठंडा कर देगी। तो इसलिए हमें अम्ल को तनुकृत करने के लिए इसे जल में मिलाते हैं। ठीक है, तो आपको प्रश्न अच्छे समझ में आ गया होगा। तो इस प्रश्न का आप यहाँ से अच्छे से स्क्रीनशॉट लें। ठीक।